ग्राम पंचायतों को विकास के लिए सरकार द्वारा करोड़ खर्च किए गए, लेकिन कुछ विकास कार्य तो महज कागजों में ही सिमट कर रह गए। ये तो सरकार बड़े जोर शोर से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देती है, बड़े-बड़े स्वच्छता अभियान चलाती है। इन सब बातों की पोल खोलती हमारी यह रिपोर्ट जमीनी हकीकत कुछ और ही बयां कर रही है। आपको बता दें कि पूरा मामला जनपद मैनपुरी के गांव नखतपुर का है। विद्यालय इसे शिक्षा का मंदिर कहा जाता है। गांव नखतपुर स्थित पूर्व माध्यमिक विद्यालय बाहर से तो स्वर्ग जैसा नजर आता है, पर अंदर की तस्वीरें कुछ और ही बयां कर रही हैं। जब हमारी टीम ग्रामीणों की शिकायत पर विद्यालय का निरीक्षण करने पहुंचे तो विद्यालय के कमरों में देखा गंदगी के ढेर, मकड़ी के जाले, लकड़ियों का ढेर, जैसे विद्यालय सालों से न खुला हो। विद्यालय के बाहर छत का छज्जा भी टूटकर झुका हुआ है, जिससे कोई बड़ा हादसा भी हो सकता है। बच्चों के पीने के पानी के लिए टोटी की भी व्यवस्था है, लेकिन ग्रामीणों का कहना है कि महीनों से यह खराब है। इस बात को लेकर जब ग्रामीणों से बात की तो उन्होंने बताया, अध्यापक समय से नहीं आते थे, अब तो कोरोना की वजह से स्कूल बंद ही चल रहे हैं। हमने इसकी शिकायत कई बार की, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं है। मैनपुरी से हरिओम चौहान की रिपोर्ट, prime 18news।
गुरन प्रताप।
कहाँ रहते हो आप?
न, इसी गांव नखतपुर में।
नखतपुर में। ये कौन सा स्कूल है ये?
ये पूर्व माध्यमिक विद्यालय नखतपुर।
तो इसमें पढ़ाई नहीं होती है बिल्कुल?
नहीं, बिल्कुल बंद पड़ा है, कमरे वमरे बिल्कुल बिल्कुल नष्ट हो जाए, गेट वेट बिल्कुल टूटे हुए, ऐसे ही आते हैं बच्चे, खेल के चले जाते हैं बस।
ब्लैक बोर्ड पे ये सात सात दो हज़ार दस दिनांक लिखी हुई है, क्या तभी से स्कूल नहीं खुला है यहाँ?
इस नहीं, स्कूल तो खुलता है लेकिन कमरे में टीचर ही नहीं आते हैं और ऐसे ही बाहर से घूम के चले जाते हैं।
अच्छा, ये जो गंदगी डली हुई है ये कौन सी क्लास है ये?
कक्षा एक।
तो बिल्कुल पढ़ाई वगैरह यहाँ पे साफ सफाई होती नहीं है?
नहीं नहीं, कोई नहीं आता है।
पढ़ाने आते हैं टीचर वगैरह?
हाँ, टीचर आते हैं लेकिन वो बाहर ही बैठ के कुर्सी डाल के और चले आते हैं। बच्चे अच्छे तो खेलने के लिए आते हैं बस।